हेलो एवरीवन, मैं कल्पना अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज के जो हमारे टॉपिक हैं इसको देखते हैं। तो अपवाह तंत्र, ये जो अपवाह तंत्र आपका चैप्टर है इसको हम तीन चार दिन से देखते हुए आ रहे हैं। तो इसके तीन जो है, इसके तीन पार्ट जो है मैंने इसके कवर करवा दी हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है, यानी मैंने इसको तीन भागों में बांट दिया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसको जाके देख लीजिए, ठीक है। और आज का पार्ट हम लोग देखेंगे तो आज हमें देखना है प्रायद्वीपीय भाग की नदियों के बारे में देखना है, क्योंकि गंगा की सॉरी हिमालय की नदियों के बारे में हम लोग देख चुके हैं, जिसमें हिमालय की तीन मुख्य नदियां हम लोगों ने करी थी। तो वो एक थी आपकी कौन कौन सी थी, एक थी आपकी सिंधु, एक थी गंगा और एक थी ब्रह्मपुत्र। इनका पूरा अपवाह तंत्र देखा था, इनकी पूरी द्रोणी देखी थी, इनकी पूरी जो है सहायक नदियों के बारे में मैंने एक एक करके कौन कहाँ से किससे मिलती है सब कुछ बताया था। तो एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, इस अपवाह तंत्र चैप्टर के तीन पार्ट मैंने कवर करवा दिए हैं, जाके देख लीजिए। और अगर आप चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं कि आज हमें कहां से देखना था। तो देखिए एक मिनट के लिए इधर पे कि जो है आपकी इतना जो भाग है आपका जो हिमालय नदियों का था, और ये जो नीचे वाला है ये कौन सा है आपके प्रायद्वीपीय नदियों में आ जाएगा ये नीचे वाला पार्ट। तो इन्हीं नदियों के बारे में आज हमें देखना है कौन कौन सी हैं। तो मुख्य नदियां हैं, एक तो आपकी नर्मदा तापी है जो कि जाकर अरब सागर में गिरती हैं। इसके बाद महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, यानी चार महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, इन चार नदियों का तंत्र पढ़ना है। और दो आपकी नदियाँ हैं जो साइड जाती हैं, और एक एक जो है आपकी माही, लूनी, साबरमती, यानी इधर पे आपकी ये नदियां हैं। तो ये सारी नदियों के बारे में आज हमें देखना है। चलिए एक एक करके देखते हैं। तो कहाँ से देखना था, तो हिमालय हम लोग पढ़ चुके थे, और इसके बाद जो है गंगा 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 का तंत्र भी हम लोग देख चुके थे। और आज हमें जो देखना है प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा गौर करना और देखना। तो देखिए क्या है कि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालयी अपवाह तंत्र से पुराना है। क्यों पुराना है, देखिए मैं आपको समझाऊं कि आखिर पुराना है क्यों। तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले अगर आप बहुत करोड़ों साल पहले जाते हैं, जब हमारी पृथ्वी का विकास हुआ तो सबसे पहले क्या था, एक तो था आपका महासागर, एक था आपका महाद्वीप। यानी एक महासागर था, एक महाद्वीप था। यानी जो आपके अभी महाद्वीप हैं कि आप अलग अलग पढ़ते हैं, महासागर आप अलग अलग पढ़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। क्या था, एक तो आपका महाद्वीप था, एक आपका महासागर था। तो क्या हुआ, एक आपका महाद्वीप, वो सॉरी एक महासागर और एक महाद्वीप। तो ये जो महासागर था आपका, ये महासागर, तो इस महासागर का नाम था पैंथालासा। क्या था, पैंथालासा। पिछले भी चैप्टर्स में मैंने आपको समझाया हुआ है इस बारे में। तो ये जो था पैंथालासा था, और ये जो महाद्वीप था इसका नाम था पेंजिया, ठीक है। तो पैंथालासा और पेंजिया। अब पेंजिया का क्या हुआ, ये पेंजिया जो है आपका, पेंजिया जो है दो भागों में टूट गया। तो दो भागों में भी इससे टूटा, दो भागों में टूटा तो क्या हुआ कि एक तो आपका उत्तरी भाग हो गया, एक आपका दक्षिणी भाग हो गया। अब उत्तरी भाग का इसका जो नाम रखा वो रख दिया अंगारा। क्या रख दिया, अंगारा। और फिर एक जो नाम रखा इसका नाम रख दिया अंगारा, इसका नाम रख दिया गोंडवाना। इसका नाम क्या रखा? गोंडवाना। पूछा जाता है एग्जाम में कि जो हमारा इंडिया है किस भूमि का हिस्सा, अंगारा या गोंडवाना? तो हमारा इंडिया जो है गोंडवाना भूमि का हिस्सा है। लेकिन जो फिलहाल में स्थिति आप देखते हैं तो आप कहेंगे कि ये रही पृथ्वी, ये रही इक्वेटर, ये रहा नॉर्थ, ये रहा साउथ, ठीक है। तो अगर आप बात करें अब जो स्थिति है फिलहाल में, तो हमारा इंडिया क्या बोला जाता है कि नॉर्थ का हिस्सा है, यानी आपका उत्तरी गोलार्ध का हिस्सा है। लेकिन आपका गोंडवाना भाग किसको बोला गया था? साउथ, साउथ वाले हिस्से को, ठीक है, यानी दक्षिणी गोलार्ध को। तो जो आपका इंडिया वाली प्लेट है, जो हमारी इंडिया वाली प्लेट है, यानी इंडिया ऑस्ट्रेलिया प्लेट, ठीक है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, यानी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और आप बात करें इंडिया की तो दोनों हिस्से आपके एक ही है, यानी एक ही प्लेट का हिस्सा है। तो जो हमारी इंडिया की प्लेट है वो ऊपर की साइड खिसक रही है। अभी ऊपर की साइड इतनी खिसक रही है कि एक गोंडवाना भूमि का हिस्सा था और खिसक खिसक के खिसक खिसक के कहाँ पहुंच गई? नॉर्थ में पहुंच गई। नॉर्थ में कितनी पहुंच गई कि जो हमारा इंडिया है उसके बीच से जो है कर्क रेखा निकली हुई है। आपको पता है कि जो हमारी कर्क, जो कर्क रेखा है साढ़े तेईस नॉर्थ की जो कर्क रेखा है वो हमारे इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करती है, यानी अभी भी हमारा इंडिया ऊपर की साइड खिसक रहा है, ठीक है। अब क्या था, इसमें दो हिस्से थे, एक तो आपका इस प्रकार से इंडिया का हिस्सा इतना था, यानी प्रायद्वीप भारत था, ऊपर की प्लेट थी आपकी यूरेशियन प्लेट, ठीक है। अगर आप वर्ल्ड मैप में देखें तो एक आपको ऊपर की प्लेट मिलेगी यूरेशियन प्लेट, नीचे की प्लेट मिलेगी आपको इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। अब इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है जो ऊपर की साइड खिसक रही है, अब ऊपर की साइड खिसकते खिसकते कहाँ पहुंची, तो ये यूरेशिया प्लेट से टक्कर खाई। अब यूरेशिया प्लेट से टक्कर खाई तो अब देखिए क्या स्थिति बनी, ये आपकी दो प्लेटें बनी इस प्रकार से कि इस प्रकार से आपकी दो प्लेटें बन गई, ठीक है। अब ये रही हमारी दो प्लेटें। अब इसमें क्या हुआ, एक प्लेट होगी भारी, एक प्लेट होगी हल्की, ठीक है। तो जो हल्की प्लेट थी वो थी आपकी यूरेशिया प्लेट। कौन सी थी? यूरेशिया प्लेट आपकी हल्की थी और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट आपकी भारी थी। अब ये रही आपकी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, इसको मान लीजिए क्या मानेंगे, यूरेशिया ऊपर वाली प्लेट, तो यूरेशिया प्लेट हल्की थी तो ऊपर की साइड निकल के आ गई, ठीक है। ये प्लेट कैसी थी आपकी, हल्की, सॉरी भारी थी, कौन सी, इंडो ऑस्ट्रेलियन भारी थी, तो क्या हुई, नीचे की साइड धस गई। आपने जो है आपका तराजू होता है, तराजू में आपने देखा होगा कि उसका हल्का पड़ला जो होता है वो ऊपर की साइड चला जाता है और जो भारी होता है वो नीचे की साइड रह जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लगी कि जो भारी प्लेट है वो नीचे की साइड रह गई, यानी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट आपकी भारी है और आपकी यूरेशियन प्लेट हल्की है और ऊपर की साइड निकल गई। अब ये आपकी जो स्थिति है चलती जा रही है, अभी भी ये गति आपकी चल रही है। तो अब इसमें क्या हुआ, एक गति आपकी आज भी चल रही है, सबडक्शन जोन बना, ठीक है, ये आपका सबडक्शन जोन इधर पे बन गया, ठीक है। ये प्लेट क्या हुई, एक धसी एक ऊपर की साइड निकली। अभी जो धसी हुई प्लेट है तो ये जो धसी हुई प्लेट है नीचे की साइड जाएगी, और जब पृथ्वी के नीचे की साइड जाने पर क्या है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो ये प्लेट है जो मैग्मा बन गई, ठीक है। एक प्लेट क्या है आपकी लावा मैग्मा में कन्वर्ट हो गई, ठीक है, कन्वर्ट हो गई। लेकिन ये प्लेट ऊपर की साइड इस प्रकार से निकलती जा रही है। अब इस प्रकार से ऊपर की साइड निकलती जा रही है तो इसमें इस प्रकार की कुछ आकृति बनी, ठीक है। अब इस प्रकार की कुछ आकृति बनी तो ये बना आपका हिमालय पर्वत। अब अगर आपसे पूछे कि हिमालय पर्वत किन दो प्लेटों के टकराने से बना है, तो एक तो है आपकी यूरेशिया प्लेट और एक है आपकी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ठीक है, जिसमें से भारी कौन है और हल्की कौन है। तो भारी की बात करेंगे तो आप इंडो ऑस्ट्रेलियन, यार ये हमारी इंडिया वाली प्लेट है, इंडो ऑस्ट्रेलियन की पूरी प्लेट भारी है, और जो आपकी यूरेशिया की ऊपर की प्लेट है वो कैसी है, हल्की है। तो इतनी चीज़ आप लोग याद रखना। अब चलिए इसमें थोड़ा आगे देखेंगे कि ये बन गया हमारा हिमालय पर्वत। तो अब आप बताइए कि ये प्लेट पहले थी या हिमालय पर्वत पहले था, ठीक है। अब आप इसमें मुझे ये बताइए कि प्लेट पहले थी या हिमालय पर्वत पहले बना। तो आप कहेंगे प्लेट पहले होगी तभी तो प्लेट के टकराने से हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। तो इस पर्वत को क्या कहते हैं, फोल्ड माउंटेन, यानी इसको हिंदी में कहते हैं बलित पर्वत। तो पूछा जाता है कि जो हिमालय पर्वत है बलित पर्वत है, भ्रंश पर्वत है, ज्वालामुखी पर्वत है, कौन सा पर्वत है। तो जो पर्वतों के बारे में पढ़ेंगे तो पर्वत हम डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल में आपका हिमालय पर्वत एक बलित पर्वत है। और आपको इंग्लिश में बोलें तो इसको आप fold mountain, F O L D, fold mountain बोल सकते हैं। तो अब हिमालय पर्वत कैसा बना, बाद में बना, यानी जो आपका प्रायद्वीपीय भारत है जो नीचे साइड का हिस्सा है पहले रहा होगा, क्योंकि ये प्लेट थी, वो सॉरी प्लेट है, ठीक है, प्लेट अभी भी है और अभी भी ऊपर की साइड खिसक रही है, ठीक है। तो ये जो प्लेट है आपकी तो पहली रही होगी। अब जब प्लेट पहले रही होगी तो इसका क्या है, अब आप ये बताइए कि इसमें जो नदियों का प्रवाह है, यानी जो नदियों का तंत्र है, यानी जो नदियों का अपवाह तंत्र है वो भी पहले रहा होगा, हिमालय का बाद में निकला होगा। तो ये हिस्सा आपका पहले का है, यानी इसके जो अपवाह तंत्र है वो भी पहले का है, यानी हिमालय अपवाही तंत्र से पहले का है। क्यों है? क्योंकि हिमालय पर्वत तो बहुत दिनों बाद बना, क्योंकि जब कहीं प्लेट टकराई, टकराने के बाद बनी स्थिति हिमालय की, इससे पहले प्लेटें थी आपकी, उससे पहले हिमालय पर्वत नहीं था, हिमालय पर्वत इन प्लेटों के बहुत बाद बना। तो मेरे ख्याल से चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। मैंने मात्र आपको ये समझाने की कोशिश की है कि कब हिमालय, मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है कि हिमालय पर्वत का निर्माण पुराना है या हमारे प्रायद्वीप भारत का। तो इससे हम ये पता लगा सकते हैं कि हिमालय की नदियां बाद में आई या फिर प्रायद्वीपीय भारत की। तो पहले आई किसकी, पहले आई प्रायद्वीप भारत की, इसके बाद आई हिमालय की नदियां। अगर आप हिमालय की नदियों की बात करते हैं तो देखिए हिमालय इस प्रकार से बना होगा, तब इस प्रकार से बना होगा, इसकी ऊंची ऊंची चोटियां बनी होगी, कुछ इस प्रकार से चोटियां बन गई होगी, चोटियां बनी होगी तब जाके उसमें बर्फ जमी होगी, बर्फ जमी होगी, ग्लेशियर बने होंगे, ग्लेशियर बने होंगे, तब जाके वो हिमनद से बर्फ पिघल के नीचे की साइड आई होगी, तब कहीं जाके हिमालय अपवाह तंत्रों का निर्माण हुआ होगा। अब चलिए चीजों को आगे देखते हैं। तो हिमालय अपवाह तंत्र सॉरी प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालयी अपवाह तंत्र से पुराना है। तो यही चीज मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि हिमालय अपवाह तंत्र नया है किसकी अपेक्षा, प्रायद्वीप अपवाह तंत्र की अपेक्षा। यह तथ्य नदियों की पूर्णावस्था और नदी घाटी के चौड़ा चौड़ा व उथला होने से प्रमाणित होते हैं। तो हमें ये चीज नहीं देखनी है कि क्या बता रहे हैं, पूर्णावस्था, नदी घाटियों की चौड़ा उथला, हमें कुछ नहीं देखना है। हमने समझ लिया कि प्लेटें किस प्रकार से खिसकी, तो किस प्रकार से पहले कौन चीज रही होगी, इतनी चीज समझ ली। इसी से आपका इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो प्लेटों का खिसकना है, प्लेट टेक्टोनिक की थ्योरी आपकी जो ग्यारह की दूसरी किताब है उसमें हम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ इंपॉर्टेंट था तो मैंने इधर आपको बता दिया। अब देखिए आगे, पश्चिमी तट के समीप स्थित पश्चिमी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रायद्वीपीय नदियों और अरब सागर में गिरने वाली छोटी नदियों के बीच जल विभाजक का कार्य करता है। अब फिर से देखिए आप, हमने पहाड़ियां पढ़ी थी, पहाड़ियां पढ़ी थी तो हमने हिमालय की पहाड़ियों के साथ साथ पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट भी पढ़ा था, ठीक है। अगर हमारा इस प्रकार से कुल्फी का है तो इधर से हमने पढ़ा था कि ये रहा हमारा पूर्वी घाट, ये रहा हमारा पश्चिमी घाट, इस प्रकार से हमने पढ़ी थी, सह्याद्री पढ़ा था हमने, ठीक है। इस प्रकार से हमने चोटियां पढ़ी थी, महेंद्रगिरी की चोटी, यानी इधर पे पहाड़ियां हैं, ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, इतनी चीज हमें समझ में आ गई, ठीक है। तो वही चीज बता रखा है कि ये घाट है। अब आपका पूर्वी साइड है तो पूर्वी घाट, पश्चिमी साइड है तो पश्चिमी घाट। अब इस लाइन को समझिए कि पश्चिमी घाट के समीप बात किसकी कर रहा है, पश्चिम साइड की यानी इस साइड की, पूर्व हो गया तो पश्चिमी, तो बोल रहा है कि पश्चिमी घाट के समीप स्थित पश्चिमी घाट बंगाल की पश्चिमी तट के समीप स्थित पश्चिमी घाट, तट क्या है, समुद्र के जस्ट किनारे का किनारे का हिस्सा, और घाट किसकी बात कर रहा है, उस पहाड़ियों की बात कर रहा है, ठीक है। तो पश्चिमी तट के समीप पश्चिमी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रायद्वीपीय नदियों और अरब सागर में गिरने वाली छोटी नदियों के बीच जल विभाजक का कार्य करता है। कौन करता है, पश्चिमी घाट। कौन करता है जल विभाजक का कार्य, फिर से पढ़िए, पश्चिमी तट के समीप, पश्चिमी तट, तट क्या है, कोस्टल एरिया, कोस्टल एरिया में समुद्र से जुड़ा हुआ जस्ट एरिया। और पश्चिमी घाट क्या है, जो मैंने आपको पहाड़ियां बताई हैं, और आपको पता होना चाहिए कि इंडिया में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ मिलती है, तो वो पश्चिमी घाट पर ही मिलती है, यानी बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट इंडिया का कौन माना जाता है, तो वो पश्चिमी घाट। और प्रायद्वीपीय नदियां जो निकलती हैं वो पश्चिमी घाट से ही निकलती हैं, और ये मानसूनी होती हैं, यानी मानसून के कारण निकलती हैं। अब थोड़ा इसको आगे देखिए कि पश्चिमी घाट पश्चिमी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाले और प्रायद्वीपीय नदियों और अरब सागर में गिरने वाली छोटी नदियों के बीच विभाजक का कार्य करता है। अब इसमें देखिए विभाजक का कार्य तो करता है, यानी अगर इस प्रकार से हम इंडिया बना लें और इस प्रकार से इसमें पूर्वी घाट और इस प्रकार से इसमें पश्चिमी घाट हमने बना दिया, तो ये तो आपका पश्चिमी घाट है। एक मिनट, इसमें थोड़ा मैं और अच्छे से अगर आपसे बना के बताऊं तो देखिए इधर पे क्या है कि मैंने इसको इरेज कर दिया। अब हम इसमें क्या करते हैं, फिर से इसमें ब्लू रंग लेके और इसको इधर बना देते हैं, ठीक है। हमने बना दिया है पश्चिमी घाट। तो अब आप एक चीज देखिए कि इधर पे आप कौन सा कलर पिंक ले लिया, तो ये इसके समुद्र के किनारे का हिस्सा क्या होगा आपका, समुद्र का तट होगा, ठीक है। और इधर से क्या है, मैंने आपको बताया था कि इधर से आता है आपका मानसून, मानसून आएगा इन पहाड़ियों में टकरा जाएगा, पहाड़ियों में जब हवा टकराएगी तो वो क्या होगी, पहाड़ियों में जब हवा टकराएगी तो बरसात कर देगी।
तो इस घाट से टकरा कर इधर पर बरसात होती है, तो बरसात होने के कारण क्या होता है, इस साइड कुछ नदियां जाती हैं, यानी पश्चिमी घाट से ही नदियां निकलती हैं। तो ये महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी चार नदियां, इधर से आपकी नर्मदा, तापी निकल जाती हैं, ठीक है। तो ये नदियां हो गई। तो वही चीज बता रखा है, कुछ नदियां इस साइड आती हैं, कुछ छोटी छोटी धाराएं आपकी इस साइड चली जाती हैं, यानी कुछ तो बी ओ बी यानी बे ऑफ बंगाल में आ जाती हैं, कुछ आपकी अरेबियन सी में चली जाती हैं। तो वही बता रखा है कि जो पश्चिमी घाट है विभाजक का कार्य कर रहा है, किन किन के बीच, पूरब में गिरने वाली नदियां और पश्चिम में गिरने वाली नदियां। पूरब में गिरने वाली यानी बे ऑफ बंगाल में गिरने वाली, पश्चिम में गिरने वाली अरब सागर में गिरने वाली। मेरे ख्याल से चीजें आपकी समझ में आ गई होगी कि ये विभाजक का कार्य तो करता ही है पश्चिमी घाट, और ये वहाँ का स्रोत भी है, यानी जो नदियां हैं वहीं से निकलती हैं। कहाँ से? पश्चिमी घाट से ही निकलती हैं। कैसे निकलती हैं? तो जब, जब हमारा मानसून आता है तो मानसून उससे टकरा जाता है, और मानसून जब उससे टकरा जाता है पहाड़ों से, तो वहाँ से क्या है, नदियाँ मौसमी हैं, वहीं से नदियाँ निकलती हैं। चलिए आगे देखिएगा, इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। नर्मदा और तापी को छोड़कर अधिकतर प्रायद्वीपीय नदियाँ पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं। पश्चिम से पूरब की ओर कहने का क्या मतलब है इनका भाई? देखिए इधर से ये हो गया हमारा पूरब, इसको हम कर लेते हैं ब्लू, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पूरब, ये हो गया हमारा पश्चिम। तो बता रखा है कि भाई पश्चिम से पूरब की ओर अधिकतर नदियां बहती हैं, यानी इस साइड से नदियां कहाँ बहती हैं, इस साइड की ओर बहती हैं। और इस साइड क्या है, बे ऑफ बंगाल है, यानी बंगाल की खाड़ी में जाके खाली हो जाते हैं, अपने आप को ड्रेन कर देती हैं, अपने आप को खाली कर देती हैं। इतनी चीज समझ में आ गई होगी आपको। अब चलिए आगे देखिएगा, तो अधिकतर नदियां क्या हैं, पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं, यानी बे ऑफ बंगाल की साइड आती हैं। लेकिन दो नदियों का नाम इन्होंने ले दिया, नर्मदा और तापी, ठीक है। माही, लूनी, साबरमती, नर्मदा, तापी, ये पांच नदी हैं आपकी। तो माही, लूनी, माही, लूनी, सा, माही, लूनी, साबरमती, नर्मदा, तापी, तो ये पांच नदी हैं। लेकिन जो आपकी नर्मदा तापी ये मुख्य नदियां मानी जाती हैं, मुख्य नदियां जो कि आपकी अरब सागर में जाके गिरती हैं, ठीक है। अब अब देखिए आगे, अब इसमें क्या है कि नदियां पश्चिम से पूरब की ओर बहती हैं। अब हम आगे देखेंगे कि ये क्यों बहती हैं, इसको थोड़ा हम आगे ले जाएंगे, वहां पे समझेंगे। अब थोड़ा इधर पे देखिए आप कि प्रायद्वीप के उत्तरी भाग से निकलने वाली, देखिए अब प्रायद्वीप का उत्तरी भाग कौन सा होगा, अगर आप ओनली प्रायद्वीप ले लेते हैं, मैंने ले लिया। अब इसको हम डिवाइड करें किस किस में, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण में कर दीजिए। तो ये रहा हमारा पूरब, ये रहा हमारा पश्चिम, ये रहा हमारा उत्तर, ये रहा हमारा दक्षिण। तो ये उत्तर की बात कर रहा है। तो ये बता रखता है कि जो प्रायद्वीप की उत्तरी नदियां हैं, यानी जो प्रायद्वीप की साइड की नदियां हैं, ये क्या हैं, ये जो प्रायद्वीप की उत्तर साइड की नदियां हैं वो तो किसका भाग है, वो किसका भाग है, तो वो ganga nadi tantra का अंग है, यानी गंगा नदी में चली जाती हैं, डायरेक्ट गंगा नदी में नहीं जाती हैं। मैंने काफ़ी बार आपको कल चीज़ समझाई थी कि चंबल, सिंध, बेतवा के यानी चार नदियां ऐसी हैं कि पहले तो मिलती हैं ये यमुना में, ठीक है, यानी यमुना की जो सहायक नदियां हैं ये प्रायद्वीप भारत की ही नदियां हैं, ठीक है। तो ये चंबल, सिंध, बेतवा के पहले यमुना में मिलेंगी, इनको ढलान उस साइड मिल जाती तो उस साइड चली जाती हैं। नदियां कहाँ जाएंगी, जहां उनको ढलान मिलेगा। अब चंबल, सिंध, बेतवा के इनको ढलान मिल जाता है यमुना के साइड का, तो यमुना के साइड चली जाती हैं। अगर इनको इस साइड का ढलान मिलता दक्षिण के साइड का, तो ये फिर क्या करती, नर्मदा में मिलती, ठीक है, नर्मदा में मिलती। तो अब देखिए इधर पे, तो ये क्या करती हैं, यमुना में मिल गई। अब यमुना क्या करती है, जाके गंगा में पूरा पानी डाल देती है। तो इतनी बात हो गई। लेकिन जो सोन नदी है, सोन नदी डायरेक्ट गंगा में मिलती है। तो ये पांच नदी हैं जिसमें से चार पहले यमुना में मिलती हैं और पांचवी जो है सोन, ये सोन नदी डायरेक्ट गंगा में मिलती है। तो ये पांच नदियां प्रायद्वीप भारत की हैं और जाती किसमें है, ganga nadi tantra में। और ganga nadi tantra किसका भाग है, तो ganga nadi tantra हिमालय तंत्र का भाग है, ठीक है, हिमालय नदियों का भाग है। इस चीज को याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए प्रायद्वीप की अन्य मुख्य नदियां कौन कौन सी हैं, अन्य मुख्य नदियां, तो एक तो है आपकी महानदी, सेकंड नंबर पे आपकी गोदावरी, फिर कृष्णा, फिर कावेरी। अगर आप इस प्रकार से इसको कुल्फी को बनाएं और अगर इधर से नदियों को चलाने स्टार्ट करें तो देखिए महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी इस प्रकार से चलती हैं। इधर पे नर्मदा, इधर पे तापी, ठीक है, इधर से आपकी जो अरावली रेंज है वहाँ से निकल के आती है लूनी, ठीक है, साबरमती, माही, इस प्रकार से आपकी नदियाँ चलती हैं। तो हमने देख लिया कि मुख्य नदियाँ हैं महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। ये जाती किस साइड है, तो ये जाएंगी कहाँ, कहाँ जाती हैं, तो बे ऑफ बंगाल में जाएंगी चारों, इनका चारों का तंत्र बे ऑफ बंगाल में जाता है। आगे देखिए प्रायद्वीपीय नदियों की विशेषता कि ये एक सुनिश्चित मार्ग पर चलती हैं, इनका जो मार्ग है बड़ा अच्छा है, सुनिश्चित है, ठीक है, विसर्पित नहीं बनाती हैं। विसर्प क्यों नहीं बनाती, क्योंकि इनको एक ढलान मिल जाता है, इनको समतल मैदान ज़्यादा नहीं मिलता है, तो इनको विसर्प बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, ढलान इनको मिल जाता है। फिर जब ढलान है, क्या है, ढलान है तो कोई जरूरत ही नहीं है विसर्प बनाने की। विसर्प नदियाँ कब बनाती हैं, यानी विसर्पित मार्ग यानी सर्प के आकार का मार्ग कब चलती हैं, इस प्रकार से लहरा लहरा के कब चलती हैं, जब उनको, जब वो क्या है, एक, जब वो समतल मैदान पहुंच जाती हैं, जब उनके पास ढलान नहीं बचती, जब उनकी गति बहुत धीमी हो जाती है, इसलिए उनको सर्पाकार आकार लेना पड़ता है ताकि वो अपनी गति को थोड़ा तेज कर सकें। लेकिन यहाँ पे इनको एक ढलान मिल जाता है, इसलिए विसर्पाकार नहीं करती हैं। तो इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई। अब चलिए आगे देखिए, अब इनकी एक और विशेषता है कि बारहमासी नहीं है। क्यों नहीं है बारहमासी? क्योंकि किसी भी ग्लेशियर से नहीं निकलती हैं। ग्लेशियर से नहीं निकलेंगी तो क्या होता है, ये मौसमी नदियां हैं, मौसम यानी बरसात के मौसम पे डिपेंड करती हैं, और जब बरसात के मौसम पे डिपेंड करती हैं तो बरसात के मौसम में ही इनमें पानी रहेगा। गर्मियों के मौसम में या जो आपका सर्दियों का मौसम आता है उसमें इसमें पानी नहीं रहेगा। तो कभी-कभी ये नदियां जो है इनमें पानी बहुत कम मात्रा में हो जाता है। इनकी कुछ जो धाराएं हैं यानी नदियों की जो कुछ जो आपकी सहायक नदियां छोटी-छोटी धाराएं वाली हैं वो सूख भी जाती हैं, ठीक है। क्यों सूख जाती हैं? क्योंकि बारहमासी हैं, जब बरसात का मौसम आता है तो फिर लहरा के आ जाती हैं। चलिए आगे देखिए, यद्यपि भ्रंश घाटियों से बहने वाली नर्मदा और तापी इसका अपवाद हैं। तो जो आपकी नर्मदा और तापी हैं कहाँ बहती हैं? तो भ्रंश घाटियों में बहती हैं, ठीक है। किस में बहती हैं? भ्रंश घाटियों में बहती हैं। अब हम इसको थोड़ा आगे बढ़ाएंगे चीज़ों को। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र का उद्विकास, तो कैसे बना आपका प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, देखते हैं। अति प्रा, अति प्राचीन काल की तीन प्रमुख भूगर्भिक घटनाओं से आ, घटनाओं ने आज के प्रायद्वीप भारत के अपवाह तंत्र को जो है स्वरूप प्रदान किया। यानी आज जो हम अपवाह तंत्र देखते हैं प्रायद्वीप भारत का, वो तीन प्रमुख घटनाओं पर आधारित है। इन्होंने ऐसा बताया। चलिए हम एक करके घटनाएं देखते हैं। तो पहला घटना इन्होंने बताई है कि आरंभिक टर्शियर काल जो था, जो हमारा आरंभिक टर्शियर काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिम पार्श्व का अवतलन, अवतलन यानी धसाव। अब बात किसकी कर रहा है, पश्चिम की, ठीक है। अब आप इसको सुनते जाइए कि क्या है कि क्या हुआ कि आरंभिक टर्शियर काल के दौरान प्रायद्वीप के पश्चिमी पार्श्व, यानी इसका जो प्रायद्वीप का पश्चिमी भाग है, अगर आप इस साइड पूरब बोलें तो इस साइड पश्चिम बोल दीजिए, तो इसका जो पश्चिमी पार्श्व का जो है अवतलन हो गया। अवतलन यानी इसका धसाव हो गया, जिससे समुद्र तल के थोड़ा नीचे अच्छे से धस गया। क्या हुआ है, नीचे अच्छे से धस गया, ठीक है, पश्चिमी भाग। अब देखिए, जिससे मूल जल संभर के दोनों ओर नदी की सामान्यता सम्मित योजना में गड़बड़ी हो गई। तो इससे क्या हुआ कि जब पहले एक जैसा था, अब इसमें धसा वसा हुआ तो ये नीचे नीचे ऊपर हो गया, ठीक है। अब देखिए इन्होंने दूसरा क्या बताया है, हिमालय में होने वाले पुनरुत्थान के कारण प्रायद्वीपीय खंड के ऊपरी भाग का अवतलन हुआ, यानी इसका ऊपरी भाग धसा और परिणामस्वरूप भ्रंश द्रोणियों का निर्माण हुआ। भ्रंश द्रोणियां जो हैं आपकी, जो इन्होंने बता रखा है, उत्तरी भाग का अवतलन हुआ, यानी उत्तरी भाग धसा, ठीक है, उत्तरी भाग धसा तो वहां पे भ्रंश घाटियां बनी या भ्रंश द्रोणियां बनी। देखिए घाटियां जो आपके भ्रंश पर्वत बनते हैं, भ्रंश पर्वत आपके जो बिंदु सतपुड़ा के पर्वत हैं, भ्रंश पर्वत ही हैं। देखिए भ्रंश पर्वत कुछ आपके इस प्रकार से बनते हैं। तो ये क्या होता है, ये भ्रंश पर्वत, भ्रंश पर्वत बन गए तो ये जो ऊंचाई है आपकी, इस जो जो ऊंचा ऊंचा क्षेत्र है इसको हम पर्वत कह देंगे, यानी इसको हम नाम देंगे भ्रंश पर्वत। और ये जो घाटी है इसी से आपकी नर्मदा और तापी निकलती है, तो इसको हम कहेंगे भ्रंश घाटी, ठीक है। तो इसी के उत्तरी भाग के धंसने के कारण ये सिस्टम हुआ आपका कि भ्रंश घाटियां बनी। अब भ्रंश घाटियां बनी तो यहाँ पे भ्रंश द्रोणियां बन गई। अब घाटियां बन गई तो वहां से नर्मदा तापी ने निकलना स्टार्ट किया। अब नर्मदा तापी वहां से निकली तो उनकी छोटी छोटी जो धाराएं थी वो इसमें आके मिली, यानी इनने अपनी पूरी द्रोणी बना ली, तो इनका पूरा अपवाह तंत्र बन गया। तो वही चीज है, तो इस प्रकार से इनका निर्माण हुआ भ्रंश घाटियों के कारण। और भ्रंश घाटियां बनी तो भ्रंश द्रोणियां बन गए, भ्रंश पर्वत। तो अगर आपसे भ्रंश पर्वत पूछे ना, तो अगर आपसे भ्रंश पर्वत इंडिया के तो विंध्य और सतपुड़ा के पर्वत ही आपके भ्रंश के पर्वत हैं। और अगर आपसे पूछे बलित तो बलित है आपका हिमालय, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि इंडिया की सबसे पुरानी रेंज यानी सबसे पुरानी पर्वतमाला, तो वो है आपकी अरावली, जो कि आपकी पूरी तरीके से राजस्थान को दो भाग में डिवाइड करती है। मैंने आपको पहाड़ियों में पढ़ाया था, अगर आपने सेकंड पार्ट नहीं देखा, सेकंड पार्ट यानी आपने चैप्टर भूगोल का दूसरा चैप्टर नहीं देखा है जो कि मैंने आपको चार पांच पार्ट में डिवाइड करके पढ़ाया था, तो देख लीजिए जाके, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम तीसरे की बात करते हैं तो इन्होंने बताया, अब हाँ इन्होंने ये चीज़ बताया कि नर्मदा और तापी इन्हीं भ्रंश घाटियों से बहती है, तो ये तो मैंने आपको बता दिया। और अप और क्या बता रखा है कि अपरद पदार्थ से मूल दरारों को भर रही है। तो जब जो भ्रंश घाटियाँ, भ्रंश घाटियों में क्या होता है कि मैं बताऊं कि एक पत्थर पूरा रहा होगा, मान लीजिए कि एक ये चट्टान रही, अब इसमें क्या होती है दरार आई। अब दरार आई, अभी जैसे दरार आ गई और ये जो इस साइड का पत्थर इस साइड का पत्थर अगर खींच दिया जाए, इस साइड का पत्थर इस साइड से खींच दिया जाए, इस साइड का इस साइड से खींच दिया जाए, तो जो बीच वाला हिस्सा है नीचे की साइड धंस जाएगा, धसेगा कि नहीं धसेगा आप लोग खुद बताइए। ये जो बीच वाला हिस्सा है नीचे की साइड खिसक जाएगा, ठीक है। एक पत्थर लेना आप, जो जो पत्थर आपके घरों में लगा हो उसको लेना, उसको तीन पार्टों में पार्ट में डिवाइड कर देना, उसका इस साइड इस साइड का हिस्सा अपने हाथ से खींच देना, तो बीच वाला हिस्सा टूट के नीचे की साइड गिरेगा। तो वही चीज यहाँ पे बनता है भ्रंश घाटियों में कि दो पार्ट इसके जो अगर बीच से इसमें दरार आ गई किसी कारण, ठीक है, अगर बीच से दरार आती है किसी कारण, धंसने असने के कारण इसमें दरार अगर आ जाती है, तो इसमें क्या होता है कि अगर फिर इस साइड से इस साइड से खिंच जाए किसी कारणवश, ये दोनों हिस्से एक साइड एक साइड से खिंच जाए, तो ये बीच वाला जो इस साइड नीचे की साइड धंस जाएगा। अब ये नीचे की साइड धंसा हिस्सा तो देखिए ये आकृति किस प्रकार की बनाएगा, कुछ इस प्रकार की आकृति बनाएगा, ठीक है, यानी ये बीच वाला पार्ट धंस जाएगा, तो ये जो ऊपर बना पर्वत बन गया, ये नीचे की साइड घाटी बन गई। तो यही आपकी सिंध, वो आपकी विंध्य सतपुड़ा की घाटियाँ, विंध्य और सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, ठीक है, और नर्मदा और तापी की घाटियाँ, तो इन्हीं घाटियों से होकर नर्मदा तापी बहती हैं आपकी, ठीक है। इधर नर्मदा बहेगी, फिर आगे साइड जाके तापी बहेगी, तो वही है। अभी जब इस प्रकार से इसमें दरारें रही होंगी तो एक दो दरार तो भई नहीं होगी, काफ़ी सारी दरार हो रही होगी। और जब काफ़ी सारा काफ़ी सारी दरारें भाई हो, हुई होगी तो उन्हीं दरारों को नर्मदा और तापी जो पदार्थ लाती हैं, पदार्थ यानी जो जड़ों लेके आती हैं, जो मिट्टी वगैरह लेके आती हैं, तो उन्हीं दरारों में वो मिट्टी इट्टी रह जाती है, यानी उन दरारों में वो मिट्टी भरने में लगी हुई है, यानी वो दरारें भर रखी हैं। अब जब ये भरेंगी या वो दरारें भर चुकी हैं तो उसमें जो जड़ों है मिट्टी वो नदियों में ज़्यादा रहेगा नहीं, यानी जब नदी जो है समुद्र साइड जा रही होगी तो उसमें ज़्यादा कुछ नहीं रहा होगा, यानी कुछ उसमें जो मिट्टी कंकड़ धूल पदार्थ जो भी रहते हैं वो ज़्यादा नहीं रहा होगा। तो क्या होता है, अब ज़्यादा नहीं रहा होगा तो वो डेल्टा नहीं बताएंगी बनाएंगी, यानी निक्षेप नहीं है तो डेल्टा नहीं बनाएंगी, ठीक है। तो जो आपकी नर्मदा और तापी हैं इनका क्या है, इसलिए इन नदियों में क्या होता है, जलोढ़ और डेल्टा निक्षेप की कमी पाई जाती है। तो जो नर्मदा और तापी नदियां हैं इन नदियों में क्या होता है, डेल्टा और जलोढ़ का निक्षेप नहीं पाया जाता है। क्यों नहीं पाया जाता है, क्योंकि दरारें बनने में उस चीज़ को ख़त्म कर लेती हैं, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब इन्होंने तीसरा बात क्या बताया है, इसी काल में प्रायद्वीपीय खंड बता दिया मैंने, उत्तर पश्चिम दिशा में। अगर आप दिशा दिशा देखिए क्या है, ये रहा पूरब, ये रहा पश्चिम, ये रहा उत्तर, ये रहा दक्षिण। इन्होंने बताया कि उत्तर पश्चिम दिशा इस साइड की बात कर रहा है, ठीक है, इस साइड ऊपर की साइड खिसक रहा था, ठीक है, ऊपर की साइड खिसता खिसका। अब देखिए क्या है, दक्षिण पूर्व दिशा में झुक गया और परिणामस्वरूप इसका अपवाह बंगाल की खाड़ी की ओर उन्मुख हो गया। अब इसमें सीधी सीधी बात यह है कि जैसा भी झुका होगा, जैसा भी रहा होगा, सीधी बात अभी की जो स्थिति है अगर आप देखें कुल्फी को तो ये वाला क्षेत्र और ये वाला क्षेत्र, तो ये वाला जो क्षेत्र है आपका नीचे की साइड है, ठीक है, ये वाला क्षेत्र जो आपका नीचे की साइड है, ये वाला ऊपर की साइड है, यानी ढलान जो है बंगाल की खाड़ी की साइड है और ढलान बंगाल की खाड़ी की साइड है, इसी के कारण ढलान के कारण सारी नदियाँ बंगाल की खाड़ी की ओर उन्मुख हैं, यानी सारी नदियाँ बंगाल की खाड़ी की ओर जाती हैं। अब हम देखेंगे प्रायद्वीपीय नदी तंत्र, तो कितना टाइम हो गया, पच्चीस मिनट निकल गया आपका। अब जल्दी जल्दी इसको देखेंगे। प्रायद्वीपीय नदी तंत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा, ठीक है। एक एक चीज़ों को, एक एक नदी को नोट करना, एक एक नदी को देखना कि कौन कहाँ नदी है, कहाँ मैं आपको बता रही हूँ। तो एक एक नदी को अगर आप देखते हैं तो आपका पूरा प्रायद्वीपीय नदी तंत्र क्या रहेगा, क्लियर रहेगा बड़े आराम से। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। प्रायद्वीप अपवाह में अनेक नदी तंत्र हैं। कितने हैं? अनेक हैं, अनेकों हैं। मुख्य प्रायद्वीप नदी तंत्रों का संक्षिप्त विवरण, तो बिल, संक्षिप्त विवरण तो इन्होंने एक एक दिया है। सबसे पहले इन्होंने दे दिया महानदी। तो महानदी की बात करें, पहली बात आप एक बार नदियों को ऊपर मैप में देख लीजिए, फिर मैं आपको लैंग्वेज समझाऊंगी, ठीक है। तो आप एक एक गौर करना, अगर आपके पास बुक हो तो ये मैप जो है आप एक बार रख लेना सामने। अब इसको आप देखिए, ये ये तो हमारी मुख्य नदी है गंगा नदी, इसके बाद वो सॉरी महानदी, तो इसके बारे में दिया गया। दूसरी जो मुख्य नदी दी गई इसमें गोदावरी, ठीक है। तो ये पेन गंगा इसी की सहायक नदी है, पेन गंगा बेन गंगा, इसको हम देखेंगे, ठीक है। और तीसरा अपवाह तंत्र बताया इन्हें इसका कृष्णा का, ठीक है। कृष्णा के बाद इन्होंने चौथा अध्याय बताया गोदावरी सॉरी कावेरी, ठीक है। यानी सीधी सीधी बात है, क्या बताया इन्हें, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ठीक है, चार नदी तंत्र बता दिए। और इसके बाद इन्होंने बताया नर्मदा, ठीक है, तो ये नर्मदा, और दूसरा बताया इन्होंने तापी, यानी चार ये बता दिए, दो ये बता दिए, छः और एक बताया इन्होंने इन्होंने लूनी, ठीक है। तो ये छः सात नदियों के बारे में बता हुआ है, बताया हुआ है। अब आपने देख ली, मैंने बता दी कि कौन सी नदी कहाँ पर बह रही है। अब इनकी जो भी लिखा हुआ है उसमें लैंग्वेज, उसको थोड़ा हम देखेंगे ताकि चीज़ें आपको क्लियर रहें। तो चलिए प्रायद्वीप में नदी तंत्र के बारे में बात करते हैं। चलिए हमें देखना था महानदी। तो महानदी के बारे में क्या बताया है इन्होंने, महानदी छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में कहाँ से निकलती है ये महानदी? छत्तीसगढ़ से निकलती है। नाम याद रखना छत्तीसगढ़, ठीक है, नाम याद रखना राज्य का छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा के निकट निकलती है। कहाँ से? सिहावा के निकट, यानी इसका उद्गम क्षेत्र कहाँ है महानदी का? तो छत्तीसगढ़ में। और उड़ीसा से बहती हुई, यानी ये छत्तीसगढ़ से निकलती है, अभी जाएगी कहाँ? उड़ीसा जाएगी। कहाँ से जा रही है? उड़ीसा जा रही है। उड़ीसा में बहती हुई अपना जल बंगाल की खाड़ी में विसर्जित करती है। तो ये जो अपने देखिए इसका जो राज्य है कौन कौन से कवर करती है, तो राज्य मतलब ये नहीं कि आपकी महानदी घूम घाम के जाए, यानी इसमें जो है इसकी कुछ नदियां जो हैं, यानी इसकी जो सहायक नदियां हैं वो घूम, जैसे मान लीजिए ये रही आपकी महानदी, तो यहाँ से कुछ नदियां रही होगी, यहाँ से कुछ नदियां, तो पूरा क्षेत्र इसका सिंचित क्षेत्र कहलाता है। तो इन्होंने बताया कि उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से तो बहती हुई जाती है और बंगाल की खाड़ी में अपना पानी विसर्जित कर देती है, लेकिन छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के अगर आप देखें तो बिहार, महाराष्ट्र, एमपी की कुछ नदियां इसमें आकर मिलती हैं। तो इस चीज को याद रखिएगा। तो ये बहती कहाँ कहाँ है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा। लेकिन छत्तीसगढ़ उड़ीसा के अलावा एमपी, बिहार, महाराष्ट्र से छोटी छोटी नदियां इसमें मिलती हैं, जिनका नाम क्या होता है? जिनका नाम सहायक नदियां होता है। अब देखिए आगे क्या है, बंगाल की खाड़ी में इसका पानी गिर जाता है और एक ये डेल्टा भी बनाती है। महानदी अपने बहुत बड़ा डेल्टा बनाती है। यह नदी 850 किलोमीटर लंबी है और इसका जल ग्रहण, अब ये नदियां पता है जो आपकी प्रायद्वीप भारत की नदियां छोटी छोटी हैं, क्यों? क्योंकि अगर आप बात करें तो सिंधु आपकी थी उनतीस सौ किलोमीटर, ठीक है। अगर आप उसकी बात करें, अगर आप इसकी गंगा की बात करें तो वो थी आपकी पच्चीस पच्चीस, यानी दो हज़ार सौ पच्चीस किलोमीटर थी, ठीक है। तो उसकी अपेक्षा तो ये नदियाँ बहुत छोटी छोटी हैं आपकी, 825 यानी आठ सौ इक्यावन। अब देखिए इधर पे, और इसका जल ग्रहण क्षेत्र लगभग एक दशमलव एक दशमलव चार दो लाख वर्ग किलोमीटर, यानी जितना भी इसका जल क्षेत्र है, जितना भी बताया गया है, तो वो आपका वन पॉइंट वन पॉइंट कितना है, वन पॉइंट फोर टू। इसके निचले मार्ग में नौ संचालन भी होता है, नौ संचालन यानी नेविगेशन होता है। चलिए आगे देखिए, इस नदी की अपवाह द्रोणी का, देखिए इधर पे इस इसकी जो नदी है इसकी अपवाह द्रोणी तिरपन परसेंट तो मध्य प्रदेश में फैली हुई है। कितनी? तिरपन परसेंट तो मध्य प्रदेश अकेले में फैली हुई है, यानी बहुत बड़ा मध्य प्रदेश का भाग कवर करती है। फिर छत्तीसगढ़ में और फिर मध्य प्रदेश और छत्तीस, सॉरी तिरपन परसेंट जो बताया वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बताया है। और अगर सैंतालीस परसेंट की बात करें आप तो उड़ीसा में बताया गया है। तो ये तीन तो इन्होंने बता दिए, लेकिन थोड़ी बहुत एक दो नदी इसमें से महाराष्ट्र में भी निकल के इसमें आती हैं, और और जो है आपकी बिहार की भी एक आध नदी आपकी छोटी सी इसमें मिलने आती है। तो आपको बड़ा बड़ा इसका याद रखना है, कौन सा? एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, ठीक है, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तीनों याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, गोदावरी की बात करते हैं। हमने बात महानदी की कर ली, अब इसमें महानदी में जो है आपका, चलिए आगे देखते हैं, और जो है चलिए इसमें देख लेते हैं गोदावरी। गोदावरी की बात करिएगा, गोदावरी सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय नदी तंत्र है, अब ये सबसे बड़ा है। अब हमारे गंगा जो है, हमारे जो है उत्तर का यानी हिमालय नदियों का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा था? तो वो था गंगा। इसी के कारण इसको क्या कहा जाता है, इसको दक्षिणी गंगा के नाम से जाना जाता है। किसको? सीधा सीधा एग्जाम में पूछता है दक्षिणी गंगा के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है, तो वो है आपकी गोदावरी, ठीक है। कौन सी नदी है? गोदावरी, याद रखना। गोदावरी क्यों? क्योंकि ये यहाँ का सबसे बड़ा नदी अपवाह तंत्र है, सॉरी, क्योंकि ये प्रायद्वीप भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, इसलिए इसको दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। क्योंकि गंगा नदी भी हमारी सबसे बड़ी अपवाह तंत्र रखती है उत्तर भारत का, बोले तो पूरे इंडिया का, लेकिन अगर उत्तर, आप उत्तर अकेले भारत की बात करें तो उत्तर भारत का, इसी के कारण इसको दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है, यानी इसको दक्षिण गंगा कहते हैं। यह महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है, याद रखिए कहाँ से, वो उसका था छत्तीसगढ़ से, ये किसका कहाँ से है, तो ये महाराष्ट्र। महाराष्ट्र यानी अगर आप बात करें तो महाराष्ट्र जो है आपका, देखिए पूरा वो पश्चिम घाट जब बनाते हैं तो ये नदियां पश्चिमी घाट से ही निकलती हैं, ठीक है। ये नदियां आपकी पश्चिमी घाट से निकलती हैं, तो महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट आपको मिलेगा, तो वहाँ से ये नदियां निकलती हैं। ये वहाँ से नदी निकली है, कौन सी नदी जिसकी बात करें हम, गोदावरी की, ठीक है, गोदावरी की बात कर रहे हैं हम, इसको दक्षिण गंगा कहेंगे, नासिक जिले से निकलेगी। अब देखिए और बंगाल की खाड़ी में जा जाके घूम घूम के अपना जल विसर्जित कर देती है। इसकी सहायक नदियों की बात करेंगे तो देखिए कौन कौन सी हैं, तो देखिए महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्यों से गुजरती है। याद रखना कौन कौन से राज्य से गुजरती है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश से गुजरती है, ठीक है। और ये थोड़ी बहुत कर्नाटक को भी कवर करती है, ठीक है, तो कर्नाटक भी थोड़ी बहुत कवर करती है, याद रखना घूम घाम के। हो सकता कर्नाटक के कवर, कर्नाटक में इसकी जो है सहायक नदियां निकल के एक आध दो आती हो कर्नाटक से। चलिए आगे देखिए, ये नदी कितनी लंबी है, तो ये एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी नदी है, जिसका जल ग्रहण क्षेत्र कितना है, तो तीन दशमलव एक चार, उसका वन पॉइंट था, ठीक है।
अब इसका क्या है, उसका क्या था आपका, तो उसका अगर हमने देखा था उसका कम था, उसका आपका 1.42 था और इसका जो है 3.13 है, ठीक है। अब इसका देखिए इसका कितना कितना भाग है, तो गोदावरी का जो भाग है ज़्यादा कितना, जो आपका 49 भाग है वो महाराष्ट्र में, तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, 20% मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, और शेष भाग आंध्र प्रदेश में पड़ता है। अब इसकी प्रमुख सहायक नदियां देखिए, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए एक तो है आपकी पेन गंगा। अब ये पेन गंगा बड़ा कंफ्यूज करती है सबको, क्योंकि गंगा गंगा तो हमने जो पढ़ा था ना, जो हमने गंगा गंगा के नाम से पढ़ा था, वो हमने सारी नदियां हिमालय की पढ़ी थी, लेकिन इधर पे आती है पेन गंगा। अब उधर एक हम में आता है कि पेन गंगा किसकी सहायक नदी है, तो लोग बाग उधर पे जो हिमालय से निकली उन्हीं में लगा देती हैं। या इसमें पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी नदी इनमें से कौन सी नदी जो गोदावरी की सहायक नदी नहीं है, तो पेन गंगा को लोग बाग नहीं कर दी थी क्योंकि इसमें गंगा लगा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है किस किसकी सहायक नदी है, तो ये गोदावरी की है। यानी इनमें पता दो सहायक नदियां हैं, एक तो है आपकी पेन गंगा और एक है बेन गंगा, ठीक है। एक पेन गंगा इसी के जस्ट बगल में है बेन गंगा, ठीक है। ये दोनों नदियां किसकी हैं, गोदावरी की हैं, याद रखिएगा। तो पेन गंगा, बेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता और मंजरा, तो ये नदियां हैं इसकी पाँच छः, पाँच छः नदियां आपकी हैं। अब चलिए इसको थोड़ा मैप में आप एक बार देख लीजिए, और एक मिनट और देख लेना इसका। पोलावरम के दक्षिण में जहां इसके मार्ग के निचले भागों में भारी बाढ़ें आती हैं, गोदावरी एक सुंदर प्रपात की रचना करती है, यानी सुंदर सा एक प्रपात यानी जल प्रपात बनाती है। इसके डेल्टाई भाग में ही नौ संचालन संभव यानी नेविगेशन। राजा मुद्री के बाद यह नदी कई धाराओं में विभक्त होकर एक बृहद डेल्टा का निर्माण करती है, जिसको गोदावरी के डेल्टा के नाम से जाना जाता है। राजा मुद्री कहाँ है, तो राजा मुद्री मिलेगा आपको आंध्र प्रदेश में, यानी आंध्र प्रदेश में मिलेगा आपको गोदावरी का डेल्टा। अब चलिए एक मिनट के लिए आप मैप में एक बार देख लीजिए, मैंने बोला था आपको कि मैप हम देखेंगे एक दो बार। तो देखिए ये रहा हमारा मैप, और मैप की बात करें तो ये मिल गया हमें मैप। और मैप की बात करें तो चलिए इसमें गोदावरी को देखिए आप लोग, कहाँ दिख रही है आपको गोदावरी, तो गोदावरी आपको दिख जाएगी इधर पे, ठीक है। ये निकली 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 इधर पे जाके गिर जाती है। तो इधर पे देखिए ये रही आपकी एक पेनगंगा, ठीक है। पेनगंगा के बाद मिलेगी आपको बेनगंगा, ठीक है, ये रही बेनगंगा। और इसके बाद मिलेगी आपको मंजरा, तो ये रही मंजरा। इसके बाद मिलेगी आपको इधर से प्राणहिता, तो प्राणहिता हो जाएगी आपकी। और ये रही आपकी इंद्रावती। तो ये नदियां हो गई आपकी। एक और आपसे वर्धा नदी पूछी जाती है, तो वर्धा नदी गोदावरी की सहायक नदी है, लेकिन ये क्या करती है, बेनगंगा में मिल जाती है, इधर से निकलती है और बेनगंगा में मिल जाती है। तो ये एमपी से निकलती है, ठीक है, मध्य प्रदेश से निकलती है वर्धा और मिल जाती है बेनगंगा में, और फिर आके गोदावरी में आती है। तो डायरेक्ट गोदावरी की सहायक नदी नहीं मानी जाती है, बल्कि बेनगंगा की मानी जाती है। लेकिन एग्जाम में पूछ लेता है तो याद रखिएगा कि वर्धा किस में कंसीडर होती है आपकी, तो गोदावरी में ही कंसीडर होती है। मेरे ख्याल से चीज़ें आपको क्लियर रही होंगी। अब चलिए गोदावरी हो गया, हम बात करेंगे कृष्णा की। तो कृष्णा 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 की बात करेंगे। चलिए कृष्णा की बात कर लेते हैं। तो देखिए कृष्णा की बात करेंगे, कहाँ गया आपका, हिमालय बा नहीं था, मैप एक दे दिया इतना सारा पूरा उसमें सारा। चलिए कोई नहीं, चलिए इधर मैं आगे देखते हैं, ये नहीं है, हाँ इधर पे देख रहे थे हम लोग। तो चलिए हम देख रहे थे इधर पे, तो हमने देखा था पेनगंगा, बेनगंगा, इंद्रावती, वर्धा, प्राणहिता, मंजरा, तो ये बता दिया मैंने आपको। और ये क्या करती है, तो राजामुद्री के बाद ये कई धाराओं में विभक्त हो जाती है, उधर पर डेल्टा बना देती है। याद रखिएगा राजामुद्री, और राजामुद्री कहाँ कहाँ स्थित है, तो राजामुद्री आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और ये अपने तट पर कोल्लेरू झील का भी निर्माण करती है और महानदी चिल्का झील का निर्माण करती है। याद रखना चिल्का झील, ठीक है। चिल्का झील किसके किसके डेल्टा पे है, तो वो है आपकी चिल्का झील महानदी, और, और ये बनाती कहाँ है, तो उड़ीसा में, ठीक है। और अगर आप बात करें कोल्लेरू झील की, तो ये मिलेगी आपको आंध्र प्रदेश में, और किसके डेल्टा पे है, तो ये गोदावरी के डेल्टा पे है। अब हम बात करें कृष्णा नदी की, तो चलिए कृष्णा नदी के बारे में देख लेते हैं। कृष्णा नदी पूरब में बहने वाली दूसरी बड़ी नदी है, तो ये दूसरी बड़ी है, ठीक है। या यानी महानदी का यहाँ पे आपका फर्स्ट और सेकंड पे कोई हिस्सा नहीं है, याद रखना। महानदी ना तो आपकी फर्स्ट पे है ना ही सेकंड पे है, ठीक है। फर्स्ट पे कौन सी है, गोदावरी, सेकंड पे आपको मिलेगी कृष्णा, ठीक है। कृष्णा पूर्व दिशा में बहने वाली दूसरी बड़ी नदी है जो सह्याद्री में महाबलेश्वर के निकट निकलती है। तो सह्याद्री आपको कहाँ बोला जाता है, ठीक है, पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहाँ बोलते हैं, महाराष्ट्र में तो बोलते हैं। तो ये भी नदी महाराष्ट्र से आपकी निकली, क्योंकि देखिए महाबलेश्वर भी तो आपको महाराष्ट्र में मिलते हैं, ठीक है। सीधी सा सीधी सादी बात यह है आपकी कि महाबलेश्वर भी तो आपको महाराष्ट्र में ही मिलते हैं ना, तो बस सीधी बात यही होगी कि महाबलेश्वर महाराष्ट्र में, यानी ये महाबलेश्वर यानी जो कृष्णा नदी है ये भी आपकी महाराष्ट्र से निकलती है। तो इसकी कुल लंबाई कितनी है, चौदह सौ एक है, उसकी कितनी थी, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर थी, ठीक है। गोदावरी की कितनी थी, चौदह सौ पैंसठ थी, इसकी कितनी है, चौदह सौ है, ठीक है। तो अंतर आ गया इसमें। अब देखिए आगे इसमें जो मुख्य नदी है तो एक तो इसकी कोयना है, दूसरी इसकी तुंगभद्रा है, ठीक है, इसके बाद इसकी भीमा है, और इसकी एक और नदी है मूसी, तो एक मूसी नदी भी आप इसमें कर लेना, ठीक है, मूसी नदी भी कर लेना, ठीक है। और मैप इसमें देखने की ज़रूरत नहीं है, एक तो आपकी मूसी है, भीमा है, तुंगभद्रा है, कोयना है, ये चारों नदी इसकी हो गई बस, ठीक है। अब मैप आप लोग खुद से देख लेना। अब देखिए इसमें क्या है, इस नदी के कुल जलग्रहण का क्षेत्रफल 27 परसेंट भाग हमें महाराष्ट्र में मिलता है, और सबसे ज़्यादा ये नदी जो है कृष्णा कहाँ फैली हुई है, तो देखिए कृष्णा कर्नाटक का कहाँ से दोनों स्टार्ट है, कृष्णा कर्नाटक, तो सबसे ज़्यादा इसका भाग कर्नाटक में है, और उनतीस प्रतिशत भाग इसका कहाँ है, तो आंध्र प्रदेश में है, यानी सबसे ज़्यादा कर्नाटक में, कृष्णा कर्नाटक, कृष्णा कर्नाटक, इस प्रकार से याद रखना। निकलती कहाँ से है, महाबलेश्वर महाराष्ट्र से। चलिए आगे देखते हैं कावेरी, कावेरी नदी के बारे में बात कर लीजिए, ठीक है। लास्ट नदी है प्रायद्वीप की बे ऑफ बंगाल में गिरने वाली। फिर हम दूसरी नदियों के बारे में बात करेंगे, अरब सागर के बारे में। तो देखिए कावेरी नदी कर्नाटक के कोडागु जिले में ब्रह्मगिरी, कर्नाटक में क्या मिलेगा आपको, ब्रह्मगिरी, ठीक है, कोडागु जिला मिलेगा, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ मिलेंगी, जो कि आपकी ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ एक हज़ार तीन सौ।
इकतालीस मीटर की ऊंचाई पर है। इनकी लम, इसकी जो लंबाई है, किसकी लंबाई? कावेरी की ओनली 800 मीटर है। यह और यह जो है आपकी इक्यासी, इसके जो आपका जो क्षेत्रफल है इसका याद नहीं रखना है, ठीक है, मात्र मैं आपको पढ़ा रही हूँ, इसका क्षेत्रफल आप लोग याद मत रखना। प्रायद्वीप की अन्य नदियों की अपेक्षा कम उतार चढ़ाव के साथ यह नदी लगभग सारा साल बहती रहती है, यानी बढ़िया से बहती है। क्यों बहती है? क्योंकि आने वाला मानसून और जाने वाला मानसून, आएगा मानसून जाएगा मानसून, मानसून आया तो बारिश का पानी से मिलता है और मानसून लौट के उधर से जाता है तो बारिश का पानी से मिलता है। अब दोनों साइड का पानी से मिलता है तो जो सर्दियों का मौसम होता है उसमें भी अच्छा खासी इसमें बारिश होती है, तो इसी कारण इसका पानी अच्छा रहता है। तो वही बता रखा है कि और नदियों की अपेक्षा कम उतार चढ़ाव के साथ यह नदी लगभग पूरे साल बहती रहती है, यानी इसका जो पानी होता है बहुत कम नहीं होता है, ना ही बहुत ज़्यादा होता है, इसका पानी बढ़िया तरीके से आपका रहता है। क्योंकि इसके ऊपरी जलग्रहण क्षेत्र में दक्षिण पश्चिम मानसून यानी गर्मियों का मानसून मिल जाता है और लौटता हुआ निम्न क्षेत्रों में मानसून मिल जाता है सर्दियों वाला, तो दोनों मानसून इसको मिल गए। अब दोनों मानसून मिल गए, दोनों मानसून का पानी, दोनों मानसून में बरसात, ठीक है, गर्मी सर्दी दोनों का बरसात का पानी इसको मिल मिल गया। इस नदी की द्रोणी तीन परसेंट भाग केरल में है, याद रखिएगा तीन परसेंट केरल में है, बहुत कम है, ठीक है। और जो है आपकी इकतालीस परसेंट इसका कर्नाटक में, तो ये भी आपकी कृष्णा और कावेरी दोनों काका से हैं, दोनों कृष्णा का कृष्णा कावेरी काका से स्टार्ट है और कर्नाटक में दोनों ज़्यादा भाग इसका फैला हुआ है, ठीक है। छप्पन परसेंट इसका जो है क्षेत्र तमिलनाडु में पड़ता है। इसकी महत्वपूर्ण नदियाँ, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि लौटता हुआ मानसून अधिकतर तमिलनाडु में बरसात कराता है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि लौटता हुआ मानसून सर्दियों में तमिलनाडु में बरसात कराता है। ये आपकी जो नदी है तमिलनाडु में अच्छी खासी फैली हुई है, इसी कारण तो इसमें पानी रहता है, ठीक है। इसकी महत्वपूर्ण नदियाँ कौन कौन सी हैं? काबिनी, भवानी और अमरावती। तो अमरावती, भवानी, काबिनी तीनों याद रखना इंपोर्टेंट है, ठीक है। अमरावती भवानी तो आपकी इंपोर्टेंट है, काबिनी इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन याद रख लेना काबिनी, भवानी, अमरावती तीनों याद रखना। अब हम बात करेंगे नर्मदा की। नर्मदा अगर आप मैप पीछे करके देखते हैं, ठीक है, तो देखिए नर्मदा नदी आपको कहाँ मिलेगी, तो चलिए एक बार हम देख लेते हैं फिर से, क्योंकि देखिए मैप तो बहुत ज़रूरी है। तो देखिए ये रही आपकी नर्मदा, तो ये रही नर्मदा, यहाँ से यहाँ से यहाँ से, और नर्मदा जा कहाँ रही है? तो अरब सागर में। तापी कहाँ जा रही है? अरब सागर में। माही कहाँ जा रही है? अरब सागर में। साबरमती कहाँ जाएगी? अरब सागर में। इधर पे लूनी भी होगी आपकी, तो लूनी कहाँ है? अरब सागर में जाती नहीं है, ये रुक जाती है, ठीक है। अब चलिए हम देखेंगे नर्मदा के बारे में। तो नर्मदा देखिए यहीं पे आपको वो आपकी बिंद एवं सतपुड़ा की पहाड़ियाँ मिलती हैं, ठीक है। तो बिंद की इसमें क्या होती है? ऊपर की साइड है, और सतपुड़ा की इसकी नीचे की साइड है, यानी बिंद और सतपुड़ा के बीच से निकलती है, फिर इस साइड से तापी निकलती है। तो पता है किस प्रकार से बनता है क्षेत्र? ये रही बिंद, ये रही बिंद के बाद सतपुड़ा, इधर से निकलती है नर्मदा, नीचे से तापी, तो ये हो गई आपकी दो नदी। तो इसका ऑर्डर एग्जाम में पूछता है कभी कभी कि किस प्रकार किस प्रकार से सेट है, तो याद रखना। अब आगे देखेंगे नर्मदा के बारे में, तो ये हमने सारा कुछ देख लिया है नर्मदा के बारे में। देखिएगा इधर पे, तो इधर से देखिए नर्मदा के बारे में, नर्मदा गिरती कहाँ है? अरब सागर में। आगे देखिएगा, नर्मदा नदी निकलती कहाँ से, मुख्य बात है कि निकलती कहाँ से, तो जो आपकी सोन, नर्मदा और एक महानदी की सहायक नदी, तीन नदियां अमरकंटक की चोटी से निकलती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती, तो अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। अमरकंटक आपको कहाँ मिलेगा? एमपी में मिल जाएगा। अमरकंटक पठार के पश्चिमी पार्श्व की लगभग इतनी ऊंचाई से निकलती है, कितनी? एक हजार सत्तावन मीटर की ऊंचाई से निकलती है। दक्षिण में इसके सतपुड़ा है, उत्तर में विंध्याचल है, ठीक है। क्या है कि देखिए, देखिए इधर पे एक मिनट के लिए कि एक तो मैंने बिंद बना दिया, फिर मैंने सतपुड़ा बना दिया, बीच से मैंने क्या निकाल दी, बीच से मैंने नर्मदा। तो वही बता रखा है कि इसके दक्षिण में सतपुड़ा है, उत्तर में बिंद है, ठीक है। यही चीज तो बता रखा है कि सतपुड़ा और बिंद, ठीक है। तो दक्षिण में सतपुड़ा, मध्य में विंध्याचल पहाड़ियों, उत्तर में विंध्याचल पहाड़ियों के मध्य यह भ्रंश घाटी से बहती हुई संगमरमर की चट्टानों में खूबसूरत महाखंड और जबलपुर के निकट धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। तो एग्जाम में सीधा सीधा पूछता है कि धुआंधार किस पर बना है, सॉरी धुआंधार किस पर है, यानी धुआंधार जलप्रपात, जलप्रपात यानी झरना किस पर है, ठीक है। तो धुआंधार जलप्रपात जो है कहाँ पर है, तो नर्मदा नदी पर है, ठीक है। कहाँ हो? जबलपुर के निकट है, याद रखना जबलपुर के निकट। आगे देखिए, लगभग 1312 किलोमीटर दूरी तक बहने के बाद यह भड़ोच के निकट, भड़ोच के दक्षिण में अरब सागर में खुलती है, यानी अरब सागर में गिर जाती है और 27 किलोमीटर लंबा ज्वार ज्वार नदमुख बनाती है। सरदार सरोवर इसी पर योजना बनाई गई है। तो सरदार सरोवर योजना आपकी पूछी जाती है। अब हम बात करेंगे कि ज्वार नदमुख क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि ज्वार नदमुख होता है एस्चुरी, ठीक है। क्या होता है? एस्चुरी। क्या होता है? एस्चुरी। तो अब इधर पे एक चीज समझिए कि इसमें क्या होता है, इसका मतलब होता है एस्चुरी। आप कहेंगे क्या होता है, तो देखिए जो डेल्टा बनते हैं आपके बे ऑफ बंगाल के और एस्चुरी के, दोनों चीजें आप मिलाइए कि डेल्टा कब बनते हैं। ये नदियां क्या करती हैं, अपने गिरने वाली स्थिति में होती हैं, वहां पर मिट्टी इट्टी छोड़ देती हैं, तो वो जो चीज़ों से वो बनता है उसको हम डेल्टा कह देते हैं, ठीक है। अब एस्चुरी कैसे बनते हैं, तो ये जो नदियाँ हैं जो कि आपकी अरब सागर में गिरती हैं, इन्हें खाली मैदान नहीं मिलता, यानी इनको मैदान मिलता नहीं है, तो ये डेल्टा जब इनको मैदान नहीं मिलेगा तो ये खड़ी ढलान से सीधी गिरती हैं। अब खड़ी ढलान से जब इस प्रकार से गिरेंगी, ठीक है, और खड़ी ढलान से गिर के जैसे ही समुद्र में जाती हैं, खड़ी ढलान से गिर के समुद्र में सीधे मिल जाती हैं। और अभी अभी हमने देखा उस खड़ी ढलान के कारण क्या करती हैं, कोई भी अपना जो मलबा है नहीं छोड़ती हैं, और मलबा तो ये भ्रंश घाटियों में छोड़ के आई हैं क्योंकि वहाँ पर दरारें हैं, उनको भरने में इनका मलबा चला गया सारा, तो डायरेक्ट गिरती हैं। अभी जब डायरेक्ट इसमें गिरती हैं, ऊंची घाटी से गिरती हैं, ठीक है, इस प्रकार से गिरेंगी, खारे पानी में गिरती हैं, तो उसी को कहते हैं हम ज्वार नदमुख यानी एस्चुरी बनाना। तो सत्ताईस किलोमीटर लंबाई का एस्चुरी बनाती हैं, ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखना। अब देखिए आगे, तो ये तापी और नर्मदा जो है आपकी क्या बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, ज्वार नदमुख कहते हैं। अब देखिए तापी, तापी पश्चिम दिशा में बहने वाली एक अन्य नदी है, यह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में मुल्ताई के निकट निकलती है। वो आपकी अमरकंटक से थी, ये बैतूल से है, बैतूल जिले से है, मुल्ताई से है, ठीक है। यह कितनी है आपकी, सात सौ चौबीस है, कितनी है, सात सौ चौबीस है। वो कितनी थी आपकी? वो कितनी थी आपकी? एक हज़ार तीन सौ, एक हज़ार तीन सौ बारह थी, ठीक है, ये सात सौ चौबीस है। और लगभग इसका जो क्षेत्रफल है पैंसठ हज़ार वर्ग किलोमीटर को अपवाहित कर देती है। इसके अपवाह क्षेत्र का सेवेंटी सेवेंटी नाइन परसेंट महाराष्ट्र में है और पंद्रह परसेंट एम पी में और शेष इसका गुजरात में है। तो ध्यान रखिएगा कि किस किस को अपवाहित करती है, सीधे सीधे पता चल जाएगा। निकलती तो कहाँ से, निकलती तो एमपी से ही है ना, महाराष्ट्र गुजरात में और घूम घाम लेती है, फिर जाके अरब सागर में गिर जाती है, ऊंचाई से गिरती है तो एस्चुरी बना देती है, एस्चुरी बना देती है तो यानी डेल्टा नहीं बनाती है, ठीक है। बस इतनी बात हो गई इसके बारे में मुख्य मुख्य चीजें। अब हम बात करेंगे अरावली की। अरावली के पश्चिम में देखिए, अरावली की बात नहीं करना है, हमें देखना है कि अरावली से कौन सी नदी निकलती है। तो इसको समझिएगा, इंपॉर्टेंट है थोड़ी, क्योंकि जो अरावली पर्वत श्रेणी है आपकी जो है हमारे राजस्थान को दो बराबर भागों में बांटती है, हमारे राजस्थान को दो बराबर भागों में बांट दी है इसने। अब यहाँ से क्या होती है, यहाँ से पहाड़ों से जैसे हवाएं टकराती हैं इस अरावली से, तो यहाँ पे बरसात कराती हैं। अब बरसात कराया तो देखिए इस वाले क्षेत्र में तो बरसात करा दी, ठीक है, और हवाएं इस साइड नहीं निकल पाती हैं, तो इस साइड क्या होता है, इस साइड जो क्षेत्र है आपका ज़्यादातर कैसा होता है, मरुस्थल होता है, ठीक है, मरुस्थल यानी अर्ध मरुस्थल, ठीक है, अर्ध मरुस्थल हो गया, मरुस्थल यानी बरसात ज़्यादा नहीं हो पाती, इस क्षेत्र, इस साइड का क्षेत्र बारिश अच्छी होती है तो उपजाऊ होता है, ठीक है, यानी उस साइड का अनुपजाऊ होता है। अब बात करेंगे हम अरावली के पश्चिम में लूनी राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र है। इतना बड़ा नदी तंत्र है, इतना बड़ा नदी तंत्र है कि अरब सागर तक पहुंच ही नहीं पाता, बीच में सूख जाता है, ठीक है। अब बताइए आप लोग कितना बड़ा नदी तंत्र है। देखिए अरावली के पश्चिम में ये रहा अरावली, ये रहा पूरब, ये रहा पश्चिम। तो बरसात तो इस पूर्वी भाग में टक्कर लगने से होती है, लेकिन एक नदी होती है लूनी नाम की जो कि पश्चिम में जाके बह जाती है। अभी पश्चिम में बहने चले गई। अब बात करते हैं हम, हम आगे की बात करते हैं। तो देखिए क्या है, अरावली के पश्चिम में लूनी राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र है, उस साइड गई है, पश्चिम की साइड लूनी बहने गई, ठीक है। पुष्कर के समीप दो धाराएं, दो धाराएं कौन कौन सी, सरस्वती और सागरमती के रूप से, रूप में उत्पन्न होती है। तो याद रखिएगा कौन कौन सी धाराएं हैं, सरस्वती और सागरमती है। पुष्कर के समीप दो धाराएं, धाराओं के रूप में उत्पन्न होती है, कौन कौन सी, सरस्वती और सागरमती, जो गोविंदगढ़ के निकट आपस में मिल जाती है। यहाँ से यह नदी अरावली श्रेणी, अरावली पहाड़ियों से निकलती है और लूनी नाम के नाम से जानी जाती है। इधर से क्या होगा, ये दो नदियां हैं, सरस्वती एक है सागरमती। तो ये सागरमती और सरस्वती जब दोनों मिलती हैं तो ये, ये निकलती कहाँ से, तो पुष्कर के समीप से निकलती है, ठीक है। पुष्कर राजस्थान से निकलेंगी ये, और ये जो निकलती हैं उधर से फिर आगे जाती हैं तो गोविंदगढ़ में मिलके आस, दो, दोनों गोविंदगढ़ में मिल जाती हैं एक दूसरे से, और मिलने के बाद यह अरावली पड़ा पहाड़ियों से उत्पन्न होगी तो उसको हम नाम देते हैं लूनी। यानी सरस्वती और सागरमती एक धारा बनाएगी, तो ये रही सरस्वती, ये रही सागरमती, और ये जो धारा बनेगी इसको हम कह देंगे लूनी, ठीक है। तो आगे देखिए, लूनी एकमात्र ऐसी नदी है जो ना तो किसी की सहायक नदी है और ना ही किसी समुद्र में जाके गिरती है। क्यों? क्योंकि ये पश्चिम साइड चली जाती है, पश्चिम साइड कोई बरसात का स्रोत नहीं है और बरसात का स्रोत ना होने के कारण रेगिस्तान में बहती है तो कहाँ तक बहेगी रेगिस्तान में, पानी तो रहेगा नहीं। तो गर्मियों के क्षेत्र, गर्मियों के मौसम में क्या होता है, वहीं पे समा जाती है रेगिस्तान में, यानी कहीं नहीं मिलती है। इतना बड़ा नदी तंत्र बता दिया लूनी जो है आपका राजस्थान का पश्चिमी साइड का, ये कहीं जाती नहीं है, बीच के बीच का समा जाती है। क्या होती है, तलवार यह पश्चिम दिशा में बहती है, तलवाड़ा तक यह पश्चिम दिशा में बहती है, तत्पश्चात यह दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई कच्छ के रण में जाकर मिलती है। संपूर्ण नदी तंत्र अल्पकालिक यानी अल्पकाल के लिए रहता है, बरसात के मौसम में रहता है। एग्जाम में सीधा सीधा पूछता है, पूछता है भारत की ऐसी कौन सी नदी है जो ना किसी समुद्र में मिलती है और ना ही किसी नदी की सहायक नदी, तो वो है आपकी एकमात्र लूनी नदी, लूनी नदी। ठीक है, अब चलिए आगे देखिए, पश्चिम की ओर बहने वाली छोटी नदियां, इसको हम कल देखेंगे। टाइम आपका 48 मिनट हो चुका है, क्योंकि आपका आपका जो चैप्टर है थोड़ा बहुत इतना बचा हुआ है, दो तीन पेज, इसको हम एक पार्ट में और डिवाइड करेंगे। तो उन्होंने बताया कि पश्चिम की ओर बहने वाली छोटी छोटी नदियां, तो इसको हम कल देखेंगे। और देखिए क्या है कि आप पूरे नोट्स वोट्स बना लेना आप लोग, फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो फेसबुक है आपका, यानी फेसबुक है, फेसबुक की आईडी मेरी है जो कि चैनल के नाम से ही है, यानी apka apna study adda आप डालेंगे, लोगो लगा हुआ है, fb id मिलेगा, उधर आप मैसेज मुझे कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आप fb id पे नहीं है तो instagram पे भी आईडी आपको लिंक एफ बी और इंस्टा का दोनों का लिंक आपको कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उधर पे आप जाके फॉलो मुझे कर सकते हैं। जो भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता है तो आप मुझे पूछ सकते हैं, ताकि मैं क्वेश्चन आपका क्लियर कर दूंगी। तो आप जाके फॉलो कर लीजिए, क्वेश्चन मुझसे पूछ लीजिए, और नहीं तो आप कमेंट में ही कर दीजिए, कमेंट में ही मैं आपका रिप्लाई कर दूंगी। और अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो पर पहली बार है, तो अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर आपको कुछ चीज़ें समझ में आई हैं अच्छे से, नहीं आई हैं तो वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करना, दो बार में नहीं आता है तीसरी बार देखना, चौथी बार में खुद से किताब पढ़ना, समझ में चीज़ें आ जाएंगी। और आप लोगों को क्या करना है कि वीडियो को लाइक कर देना, अगर थोड़ी सी चीज़ भी समझ में आई हो, एक भी अब बात अंत समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना। और अब मिलेंगे कल पश्चिम की ओर बहने वाली छोटी नदियों के साथ, तब तक के लिए JAY HIND JAY BHARAT.